है गाइस, सब कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel ITI daily job update पर। गाइस आज एक बड़ा डाउट मैं आप लोगों का क्लियर करने वाला हूं, जिसके कमेंट्स काफी सारे मुझे आ रहे थे काफी दिनों से, लेकिन मैंने सोचा कि जब वैकेंसी आएगी तभी छात्रों को बता दूं तो ज्यादा बेटर रहेगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं हर रोज हमारे चैनल पर ITI pass out छात्रों के लिए 2 से 3 वीडियो ITI से निकलने वाली सभी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब अपडेट की लेकर आता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं आने वाली ALP and technician की जो रिक्वायरमेंट है 2023 में। आप लोगों को पता है काफी बड़ी भर्ती आने वाली है, 64-65 हजार पोस्ट उसमें आराम से रहेंगी, इससे कम नहीं रहेंगी, ज्यादा ही रहेंगी, because 64,000 की वैकेंसी तो पिछली बार थी ये वाली ALP and technician वाली। आज हम जो बात करने वाले हैं ITI pass out छात्रों का सबसे मेन डाउट ये आ रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में या डायरेक्टली मुझसे ये चीज पूछी जा रही है कि सर मैं इस साल 2023 में ITI की एग्जाम दे रहा हूं या दे चुका हूं, ठीक है, जिन्होंने दे लिए हैं वो भी और जो देने वाले थे वो छात्र भी कमेंट कर रहे हैं कि सर जो आने वाली वैकेंसी है ALP 2023 उसमें हम फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो मेरी बात सुन लीजिएगा, मैंने उस पर एनालिसिस किया, उसको देखा, जो प्रीवियस नोटिफिकेशन था उसको भी देखा, और जो फॉर्म था पिछले साल का वो फॉर्म भी मैंने एक बार फिर से फॉर्म फिलअप वाली वीडियोस देख करके एक बार फिर से देखा कि फॉर्म किस प्रकार से भरा गया था। तो जो फॉर्म भरा गया था आप लोगों से वो उसमें आपसे 10th मांगा था और आपका ITI मांगा था। ITI में सिर्फ वो आप लोगों से वहां पर ITI भरवाया था, जिसमें था ITI apprenticeship या NTC certificate है, NCVT certificate है। उसमें आपसे ITI भरवाने के बाद आपकी ट्रेड भरवाई और आपकी एग्जाम ट्रेड भरवाई थी। सबसे पहले ITI, फिर ट्रेड, फिर एग्जाम ट्रेड, यानी कि किस ट्रेड से आपने एग्जाम दिया है और किस ट्रेड से एग्जाम आप इसमें देंगे, वो ट्रेड आपको सेम ही ट्रेड भरनी होती है। जैसे आपने वेल्डर से किया है तो वेल्डर भरेंगे, दोनों में डीजल मैकेनिक से किया है डीजल मैकेनिक भरेंगे, और इलेक्ट्रिशियन से किया है तो इलेक्ट्रिशियन भरेंगे दोनों में, ठीक है ना। तो गाइज ये जो थी उसमें ये मांगा गया था, ना तो उसमें परसेंटेज मांगी गई थी, ना आपसे पासिंग ईयर उसमें मांगा गया था, और ना ही आप लोगों की कोई भी और डिटेल, जैसे कि हम बात करें कि आपने कब इसको पास किया था, कब एडमिशन लिया था, ऐसा कुछ भी उसमें नहीं मांगा था, और ना ही उसमें अपलोड करवाई थी हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी उसकी, ठीक है, सॉफ्ट कॉपी भी उसमें अपलोड नहीं करवाई थी। तो पिछली बार के आधार पर अगर मैं आपसे बात करूं तो इस साल 2023 में जो छात्र अभी पेपर दे चुके हैं, अभी अगस्त में उनका रिजल्ट आ जाएगा, और अगस्त तक अगर ALP की वैकेंसी नहीं आती है, मतलब कि रिजल्ट आने के बाद अगर वैकेंसी आती है तो आप 100% इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, और अगर पहले ही वैकेंसी आ जाती है तो फिर थोड़ा सा लफड़ा है। बट वैसे तो इन्होंने पिछली वैकेंसी में भी परसेंटेज वगैरह नहीं मांगी थी, लेकिन आप ऐसे ही कुछ भी दुपल में फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकते। तो जिन छात्रों का रिजल्ट आ जाएगा वैकेंसी आने से पहले, जैसे अभी 2023 में जिन्होंने एग्जाम दिया है उनका रिजल्ट अगस्त में आ जाएगा, और अगस्त तक वैकेंसी नहीं आती है और अगस्त में रिजल्ट आने के 2 दिन बाद भी अगर वैकेंसी आती है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं ALP and technician दोनों के लिए। I hope आपका डाउट क्लियर हुआ होगा। आज की वीडियो में इतना ही।
और अब घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। अब कोई कमेंट करे तो उसको वीडियो जरूर से शेयर कर देना कि आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे आपने 22 में की हो ITI या 23 में की हुई हो, लेकिन जो 23 में एडमिशन लेंगे उनकी कंप्लीट होने से पहले वैकेंसी आ जाएगी। इसके लिए मैं 100% श्योर हूं, जहां तक मुझे लगता है। तो वो छात्र जरूर से इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर ज्वाइन कर लो। वीडियो को लाइक जरूर से करके जाना। बाय बाय दोस्तों, लव you, take care, जय हिंद, जय भारत।